दोस्तों, आप देख रहे हैं सुन्दर बिहार, आज संडे है और मैं हाजिर हूँ संडे कमेंट बॉक्स लेकर के, मचली के शिकार से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल है जो सुन्दर बिहार चैनल के उपर कमेंट में आता है, हम कोशिस करते हैं उसी दिन जवाब देने के हमसे सवाल कीजिये, हम कोशिस करेंगे आपके सवालों का जवाब देने के लिए, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, देखते हैं आज का पहला कमेंट किन का है, आज का पहला कमेंट है आकाश कुमार शाह के तरफ से लिखते हैं के सुन्दर भाई, बॉआल मचली कर सकते हैं देखिए नदी में नहर में बौाल मचली का मिलना आसान है अगर तलाब है जील है तो वहां आपको लोकेशन देखना पड़ेगा ऐसे लोकेशन देखिए जहां पर किनारे के तरफ थोड़ा गहराई हो और घास लटका हुए हो पानी में क्योंकि बौाल मचली पान के टॉप लेबल पर रखिए लेकिन अगर आपने जिन्दा मचली लगाया है खास तोर से कॉमन कार्प मचली हो गई या मिर्कल मचली हो गई तो इन मचलियों को आप टॉप लेबल पर रखिए जिन्दा मचली है तो छोटी-छोटी चार इंच, तीन इंच, छे इंच की दूरी जो है एक फूट होना चाहिए तो पानी का टॉप लेबल पर ये मचली चलती रहेगी बॉाल मचली नीचे रहेगी तुरंत इस पर अटेक करेगी और आसानी से शिकार हो जाएगा जब भी शिकार करे किनारे के तरफ आपको बिल्कुल शांती से शिकार करना पड़ेगा वहाँ शोर शराबा या घास पतवार में आप चलेंगे पानी में उसका धमक मिलेगा मचली को तो वह तुरंत वहाँ से भाग जाएगी इसलिए शांती से शिकार करिए ध्यान ये भी रखना है के पानी के ज्यादा किनारे जो एज है वहाँ पर आप नहीं जाएए नहीं तो पैर फिसलने का डर रहेगा इसका ध्यान करके शिकार कीजिए ओके दोस्तो वीडियो काफी लंबा हो रहा है सुन्दर बिहार देखने के लिए धन्यवाद ठैक्यू शुक्रिया